मैं देविंद कौनवाड एकर आप लोगों को केके सुन क्लासी में स्वागत है आप इस चैनल को सब्सक्राब और लाइक करना ना भोलें आप बेल आइकोन का बटने में दवा दें आज परतिलेकन संक्या 5 लिखाएंगे पहले आपको 90 के स्पीड में फिर 100 के स्पीड में इस इसका संक्यत लेपी भी इस वीडियो के सता टैस है और डिस्क्रिप्शन में भी आटैस है रेडी लास्ट एडी अस्टार्ट उपाध्यस महोदय बीत मंत्री को देश की आर्थिक इस्थितिती और निर्धनता के संबंध में जितनी जानकारी प्राप्त होती है उतनी किसी अन मंत्री को संभव नहीं होती बजट बनाते समय और वैसे तो बजट में आय ब्याय का ब्यावरा होता ही है लेकिन मूल रूप में देश की आर्थिक नितियों में किस परकार का परिवर्तन हो तथा किस मार्ग पर वह देश को चलाना चाहते हैं सरकार का लश क्या है इन सब नितियों का बजट में बीवरन होता है हमारे बीत मंत्री चाहे जिस पर पर भी रहे हो चाहे वे मुख मंत्री रहे हो या किंद्रिय सरकार में रहे हो उन्होंने संदार काम किया जिस मैं उन्होंने बजट प्रस्तोत किया उस मैं देश को और विशेश रूप से गरीबों को उनसे बहुत सी असाय थी देश में लगभग सालाख गाउं है उनमें जो ब्रुजगारी है गरीबी है उसके समंध में देश की जनता को उनसे बड़ी असाय थी और जनता देखना चाहती थी कि इस अबसर पर सरकारी वितियों के द्वारा देश को ओवे क्या मागदर्शन देना चाहते हैं पहरा चेंज इस द्रिश्टी से तीन मत पुर्ण बातें इस समय देश के सामने थी देश का आर्थिक विकास तेजी से हो अधिक लोगों को काम मिल सके और मुल्यों में अस्थिर्ता आए जहां तक इन तीन उदेश्यों का समंध है हमने देखा कि उस और कुछ पर्यात्न हुए हैं विशेश रूप से गरीवी हटाओ के समंध में इस देश में जो चर्चा चल रही है इस बजट में कुछ सीमा तक उसका उल्लेख मिलता है क्योंकि जितने भी पर्त्याक्ष कर लगे हैं ज्यादा तर धनी लोगों पर और विशेश रूप से शहर के लोगों पर लगाए गए हैं इस तरह से जो एक प्रकार की आर्थिक असमानता हमारे देश में चल रही है उसको दूर करने का पर्यात ने अवस किया गया है लगभाग पांच दसक पूर्व जब हमारा देश स्वतंत्र हुआ था उसमें देश में जितने सरकारी क्रमचारी थे ओवे ऐसा समझ बैठे थे कि अब तक देश में जिस तरह से अंग्रेजों का परशाशन चल रहा था उस तरह से काम नहीं चलेगा क्योंकि कांगरेश के जो नए लोग आये थे जो मंत्री बने थे ओवे लोग धन के मामले में त्यागी आदमी हैं धन से उनको मोह नहीं है लेकिन बाद में उन्होंने देखा कि हमारे मंत्री लोग भी उसी तरह से संदार जीवन परसंद करने लग गए जिस तरह से कांग्रेश करते थे रेडी अब साओ के स्पीड में लिखाएं रेडी लास्ट रेडी अस्टार्ट उपाध हैस महोदै बीत मंत्री को देश की आर्थिक इस्थिती और निर्धनता के संबंध में जितनी जनकारी प्राप्त होती है उतनी किसी अन मंत्री को संभब नहीं होती बजट बनाते समय और वैसे तो बजट में आय ब्याय का ब्यावरा ही है लेकिन मोल रूप में देश की आर्थिक नितियों में किस परकार का परिवर्थन हो तथा किस मार्ग पर उवह देश को चलाना चाहते हैं सरकार का लश क्या है इन सब नितियों का बजट में बीवरन होता है हमारे वित मंत्री चाहे जिस पद पर भी रहे हों चाहे होवे मुख मंत्री रहे हों या किंद्रिय सरकार में रहे हों उन्होंने सांदार काम किया जिस में उन्होंने बजट पस्तूत किया उसमें देश को और विशेश रूप से गरीबों को उनसे बहुत सी आसायं थी देश में लगभाग सालाख गाउं है उन्हों में जो ब्रुजगारी है गरीबी है उसके समद्ध में देश की जनता को उनसे बड़ी असायं थी और जनता देखना चाहती थी कि इस अवसर पर सरकारी नितियों के द्वारा देश को ओवे क्या मागदर्शन देना चाहते हैं पहरा चेंड इस दिश्टी से तीन मत्पूर्ण बातें इस समय देश के सामने थी देश का आर्थिक विकास तेजी से हो अधिक लोगों को काम मिल सके और मुल्यों में अस्थिरता आये जहां तक इन तीन उदेशियों का संबंध है हमने देखा कि उस और कुछ परियात्न हुए हैं विशेश रूप से गरीवी हटाओ के संबंध में इस देश में जो चर्चा चल रही है इस बजट में उस सिमा तक उसका उलेख मिलता है क्योंकि जितने भी पर्त्यक्स कर लगे हैं वे ज्यादातर धनी लोगों पर और विशेश रूप से सहर के लोगों पर लगाए गए हैं इस तरह से जो एक परकार की आर्थेक ऐसा मानता हमारे देश में चल रही है उसको दूर करने का परियात ने अवास किया गया है पहला चेंज लगभाग पान दसक पूर्व जब हमारा देश स्वतंत्र हुआ था उसमें देश में जितने सरकारी क्रमचारी थे वे ऐसा समाज बैठे थे कि अब तक देश में जिस तरह से अंग्रेजों का परशाशन चल रहा था उस तरह से काम नहीं चलेगा क्योंकि कांगरिस के जो नए लोग आये थे जो मंत्री बने थे वे लोग धन के मामले में त्यागी आदमी हैं धन से उनको मोह नहीं है लेकिन बाद में उन्होंने देखा कि हमारे मंत्री लोग भी उसी तरह से सांदार जीबन पसंद करने लग गए जिस तरह से अंग्रेज करते थे